हेलो दोस्तों, गरभावस्था के दोरान खान पान का विशेश ध्यान रखना बहुँ जरूरी होता है ताकि गरभावस्था के दोरान भी कोई दिक्कत नहीं आए और डिलेवरी के समय भी कोई परिशानी आपको नहीं हो आज में इस वीडियो के माध्यम से आपको केले खाने के फायदे बताने जा रही हूँ केले खाने से नर्मल डिलेवरी के चांस बढ़ जाते हैं आपको कब से केले खाने चाहिए और केले खाने के क्या-क्या फायदे होते हैं ताकि आपेक, स्वस्त, बुध्यमान, सुन्दर और नर्मल तदिके से सिसु को जन्म दे पाएं। दोस्तों, गर्भावस्था के दौरान फोली केसिड और कैल्सियम किसी भी गर्भबत्य महला के लिए बहुत जरूरी होता है। केले में फोली केसिड और कैल्सियम की अच्छी मात्रा पाई जाती है। जो गर्भबत्य महला के साथ साथ सीसु के मस्तिस्क और हड्यों के विकास के लिए बहुत जरूरी होता है। इसके रोजाना सेबन से प्रेमिचोर बर्थ की संभावना कम हो जाती है और सीसु का विकास अच्छे से होता है और महला के डिलेवरी नार्मल होती है। प्रिग्नेंसि में दोरान गर्वबती महला को अक्सर खून की कमी होती है और खून की कमी होना किसी भी गर्वबती इस्तरे के लिए और पेट में पल रहे सीसू के लिए बहुत हानिका रख होता है। केले में आईरन की भर पूर मात्रा होती है जो खून की कमी को पूरा करके हिमोगलोबिन की मात्रा को बढ़ाने में मदद करता है। केले में बाइटिमिन B6 भी प्रचूर मात्रा में मौजूद होता है, जो मौर्निंग सिकनेस, उल्टियां, जी मिचलाने जैसी समस्याओं से राहत दिलाने का काम करता है। अगर आपके सरीर में खोन की कमी नहीं होगी, तो नर्मल डिलेवरी के चांस बढ़ जाते हैं। करना चाहिए, सेबन जरूर करने चाहिए ताकि नर्मल डिलेवरी के चांस बढ़ जाए। प्रिग्नेंसी के दोरान केला खाने से दस्त और पेट में एठन की समस्याओं से राहत मिलती है। और कबजी की समस्याओं भी दूर होती है, इसके लिए भोजन करने के बाद केला आपको जरूर खाना चाहिए। केले में कैल्सियम और प्रोटीन उच मात्रा में होता है, जो गर्भाविस्था के दोरान उर्जा प्रदान करने का काम करता है। गर्भाविस्था के दोरान ठाकान और कमजोरी नहीं होती है अगर हो जाना केले का सेबन किया जाए तो और नर्मल डिलेवरी के चांच इसे बढ़ जाते हैं दोस्तों प्रेग्नेंसी के दोरान ही नहीं बलकि दिलिवरी के बाद भी केले का सेबन करते रहना चाहिए क्योंकि इसके सेबन से दूध सही मात्रा में बनता है जिससे अस्तन पान कराने में दिक्कत नहीं होती है इसलिए केला अस्तन ग्रंथी के स्त्राब में सुधार करता है और उचित मात्रा में दूध का निर्मान करने में सहायक होता है इसलिए रोजाना गरभाबस्था के दोरान भी और दिलिवरी के बाद भी केले का सेबन करते रहना चाहिए गरभावस्था के दवरान जो फी महिलाएं केले का सेवन करती हैं उनके सीसु का विकास सही तरीके से होता है नॉर्मल डेलिवरी के चांस बढ़ जाती है आसा करती हूँ ये जानकारी आपको काफी पसंद आई होगी आप लेज इस वीडियो को लाइक करें, सेर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंकियो भेरे मच